नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं Mohit KapoorJagguka संस्थान जयपुर से आपका स्वागत करता हूं। ज्योग्राफी सीरीज़ के वीडियो में आज सुबह हम वापस आपके सामने आए हैं और हम आज आपको, जैसा कि मैंने कल आपको टॉपिक कराया था क्लाइमेट या जलवायु वाला, तो जलवायु के मैंने थोड़ा सा आपको बेसिक डिस्क्रिप्शन दिया था और उसी जलवायु के जो पार्ट नंबर टू है उसमें हम आज आ रहे हैं और कई और चीज़ें आपको मैं समझाने की कोशिश करूंगा। हम जनरली जलवायु के बेसिक चीज़ें पढ़ रहे थे, जिसमें से मैंने कल आपको मौसम क्या होता है, जलवायु क्या होती है, पवनें क्या होती है और वायु क्या होती है, इनके बारे में बताया था। आज हम इसके आगे वाले पार्ट में चलेंगे। दोस्तों मैं एक चीज़ और बता दूं, अब हमारे रक्षाबंधन का पर्व है, इसलिए लेक्चर जो होंगे वो दो तीन दिन के ब्रेक के बाद होंगे और पाँच तारीख से आपको बिल्कुल याद रखना है, इसलिए मैं बात बोल रहा हूँ, पाँच तारीख से हमारा स्टूडियो शुरू हो रहा है, तो आपसे ज़्यादा बेहतर ढंग से हम जुड़ पाएंगे और इंटरेक्ट कर पाएंगे। और पंद्रह अगस्त से हमारा मोबाइल एंड्रॉयड एप्लीकेशन शुरू हो रहा है। तो आइए चालू करते हैं जलवायु पार्ट टू। हमारा टॉपिक हो गया, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था, जलवायु है और जलवायु का जो पार्ट टू बोल सकते हैं या इसको क्या बोल सकते हैं हम, पार्ट बी बोल सकते हैं। ठीक है, अब हम इसमें सबसे पहले देखेंगे कि जलवायु जो होती है उसको प्रभावित करने वाले कारक कौन से होते हैं। फिर मैं आगे की चीज भी बताऊंगा आपको। तो सबसे पहले मैं लिख रहा हूं इसमें प्रभावित करने वाले कारक, प्रभावित करने वाले कारक। तो अलग-अलग चीजें होती है जो जलवायु को क्या करती है, प्रभावित करती है। ठीक है, सपोज मैं इसको आपको सबसे पहले भारत के रेस्पेक्ट में बता रहा हूं, फिर जब राजस्थान हम पढ़ेंगे तो राजस्थान के रेस्पेक्ट में भी बताऊंगा, पर फिलहाल जो मैं बता रहा हूं वो आपको भारत के रेस्पेक्ट में बता रहा हूं। ठीक है, तो देखो भारत के रेस्पेक्ट में देखेंगे तो एक तो हम बिल्कुल सामान्य रूप से कह सकते हैं हिमालय पर्वत, और जो हिमालय पर्वत श्रृंखला है वो भारत के कौन सी दिशा में हो गई, उत्तर दिशा में। आपको पता है भारत के उत्तर दिशा में कौन सी हिमालय पर्वत श्रृंखला है, और हिमालय पर्वत श्रृंखला क्या करती है, भारत की जलवायु को प्रभावित करती है। बहुत ही मुख्य कारण है। जैसे मैं आपको बता दूं एक बार दोस्तों, देखो ये हिमालय पर्वत श्रृंखला हो गई, ये आपका कौन सा भाग हो गया, ये तिब्बत वाला भाग हो गया। तो तिब्बत के साथ पूरा जो कंट्रोल है यहाँ पर किसका हो गया, चीन का हो गया। और फिर और उत्तर दिशा की तरफ जाएंगे तो कौन सा देश आएगा, रूस आएगा। तो आपने देखा होगा जब शीत ऋतु आती है, यानी <clears throat> अगर मैं यहाँ पर भूमध्य रेखा बना दूं, ये मैंने कौन सी रेखा बनाई है, भूमध्य रेखा, जिसको हम क्या कहते हैं, जीरो डिग्री अक्षांश रेखा के नाम से जानते हैं। इस रेखा के दक्षिण में जो गोलार्ध है उस गोलार्ध को कहते हैं दक्षिणी गोलार्ध।
क्या बोलते हैं? दक्षिणी गोलार्ध। और इसके उत्तर में जो गोलार्ध है उसको हम क्या कहते हैं? उत्तरी गोलार्ध के नाम से जानते हैं। तो जब शीत ऋतु आती है, उत्तरी गोलार्ध में जब शीत ऋतु का समय आता है तो क्या होता है कि जो उत्तरी ध्रुव है, क्योंकि जब रूस के ऊपर जाएंगे या आर्कटिक को पार करके, तो यहाँ कौन सा ध्रुव है? उत्तरी ध्रुव। तो उत्तरी ध्रुव से बर्फीली हवाएं चलना क्या हो जाती है? शुरू हो जाती है। ये हवाएं रूस और चीन को जमा देती है। आपने देखा है कि विश्व का जो सबसे ठंडा स्थान माना जाता है वर्खोयानस्क, वो भी रूस में है। विवाद है, कई लोग बोल सोच रहे होंगे कि भाई सबसे जो नेगेटिव टेम्परेचर वाला स्थान है वो वोस्तोक है। तो वोस्तोक कहाँ है? अंटार्कटिका में है। वहां का टेम्परेचर कितना है? Minus eighty nine point two degree Celsius. पर वो जनशून्य प्रदेश है, इसलिए हम उसी क्षेत्र को मानते हैं जहां पर जनता रहती है। तो इसलिए विश्व का सबसे ठंडा स्थान हम मानते हैं बरखोयानस्क को, जो कहां पर है? साइबेरिया। साइबेरिया कहां पर है? रूस में है, और वहां का टेम्परेचर है minus sixty eight point two degree Celsius. इसी के साथ दोस्तों चीन के भी कुछ क्षेत्र जम जाते हैं, और जैसे जैसे हम यहां ये बर्फीली हवाएं भारत तक पहुंचती है तो भारत में इन बर्फीली, अत्यधिक बर्फीली हवाओं के अवरोधक का जो काम करता है वो कौन सा पर्वत करता है? हिमालय पर्वत करता है। यदि हिमालय पर्वत नहीं होता तो अब यकीन मानिए लगभग उत्तर और मध्य भारत यानी गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान तक क्षेत्र पूरा बर्फबारी से क्या हो जाता? जम जाता। जबकि ऐसा नहीं होता है। तो भारत की ऋतु को अत्यधिक ठंडी होने से, बर्फीली आंधियों से और बर्फबारियों से जो काफी हद तक बचाता है वो कौन सा पर्वत हो गया हमारा? हिमालय पर्वत। इसलिए इसको एक प्रमुख कारक के रूप में माना जाएगा। ठीक है, दूसरा हम देखेंगे तो दक्षिण में हिंद महासागर। दक्षिण में आपका कौन सा हो गया? हिंद महासागर हो गया। इसको भी मैं एक बार समझाता हूं आपको कि हिंद महासागर भारत की जलवायु को किस तरह से प्रभावित करता है। तो देखो भारत का दोस्तों, यहां पर मैं जैसे प्रायद्वीपीय तट बना रहा हूं, ये भारत का प्रायद्वीपीय तट बता दिया, ठीक है। अच्छा, यहां कौन सा सागर है जो मैं पहले भी लेक्चर्स में पढ़ा चुका हूं आपको, ये कौन सा सागर हो गया? अरब सागर हो गया, जिसे अरेबियन सी भी कहते हैं। अच्छा, ये कौन सी खाड़ी हो गई आपकी? बंगाल की खाड़ी। ये कौन सी खाड़ी हो गई? बंगाल की खाड़ी हो गई। और साथ साथ में ये दोनों ही किसके हिस्से हो गए? हिंद महासागर। ये दोनों ही किसके भाग माने जाते हैं? हिंद महासागर के भाग माने जाते हैं। अब क्या है कि दक्षिण भारत का जो हमारा प्रायद्वीप है, ठीक है, जो प्लेटू है, वो तीन तरफ से जल से घिरा हुआ। वैसे भी प्लेटू की सामान्य परिभाषा भी यही होती है, जो तीन तरफ से जल से घिरा हुआ हो उसको हम क्या कहते हैं? प्रायद्वीप कहते हैं। तो देखना यहाँ पर कि अरब सागर है, बंगाल की खाड़ी और दोनों ही किसके भाग है? हिंद महासागर। अब ये पूरा का पूरा जो भारत की तट रेखा है समुद्र के किनारे, भारत के कितने राज्य समुद्री सीमाओं को स्पर्श करते हैं?
नौ राज्य, भाई नौ राज्य ऐसे हैं, गुजरात है, महाराष्ट्र है, गोवा है, कर्नाटक है, केरल है, तमिलनाडु है, उसके बाद आपका <clears throat> उड़ीसा है, भाई तमिलनाडु हो गया, उड़ीसा हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया और पश्चिम बंगाल हो गया। तो इस तरह से यहाँ की जलवायु ना तो अत्यधिक, जो तटवर्ती क्षेत्र है वहाँ की जलवायु ना तो गर्मियों में बहुत अधिक गर्म होती है और सर्दियों में ना ठंडी होती है, तो वहाँ सम जलवायु पाई जाती है। हाँ, वहाँ पर आर्द्रता ह्यूमिडिटी होगी, परंतु जलवायु लगभग लगभग कैसी होगी, सम जलवायु होगी। अगर ध्यान से सुनना, अगर ये यहाँ पर जल राशि नहीं होती तो जैसे अफ्रीका के कई देशों में गर्मियाँ पड़ती है, इस तरह की बहुत ज्यादा गर्मी भारत में पड़ती, पर अत्यधिक गर्म होने से और अत्यधिक ठंडा होने से जो दक्षिण भारत है उसको बचाने का जो मुख्य काम करता है वो कौन सा करता है, हिंद महासागर करता है। तो ये दूसरा कारण हो गया जो भारत की जलवायु को क्या करता है, प्रभावित करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, तीसरा कारण देखेंगे, कुछ जनरल कारण है, ध्यान से देखना। जैसे <clears throat> समुद्र तल से ऊंचाई, एक आपका कारण कौन सा हो गया, समुद्र तल से ऊंचाई। जैसे आप अगर यहां पर गोवा में हैं तो आप समुद्र तल पर लगभग लगभग हैं, ठीक है। अच्छा, जैसे जैसे आप हाइट की तरफ बढ़ते जाओगे, तो मैंने मेरे कल वाले लेक्चर में भी बताया था, जैसे जैसे ऊंचाई बढ़ेगी वैसे वैसे टेम्परेचर घटेगा। आप दो कंडीशन अज्यूम कीजिए, एक तो आप लद्दाख में हैं जो लगभग 16,000 17,000 फुट की ऊंचाई पर है, और एक आप गोवा हैं जो बिल्कुल समुद्र तल पर है। दोनों के टेम्परेचर में जमीन आसमान का अंतर होगा। इसलिए ये मान के चलिए कि जो स्थान यानी हिल स्टेशन जो पर्वतों पर या पहाड़ों पर या चोटियों पर बसे रहते हैं, उन स्थानों का टेम्परेचर मैदानी भागों की तुलना में कम हो गया। तो इनडायरेक्टली इस चीज ने हमारी जलवायु को प्रभावित किया या नहीं किया? किया है। तो इसलिए हम यहां लिखते हैं समुद्र तल से ऊंचाई। ठीक है, चौथा हम लिखते हैं समुद्र से दूरी। पहला तो हमने क्या लिखा, समुद्र तल से ऊंचाई लिखा, और दूसरा हम क्या लिख रहे हैं, समुद्र से क्या लिख रहे हैं, दूरी लिख रहे हैं। जो स्थान समुद्र के नजदीक होंगे, जैसा कि ये मैंने आपको उदाहरण दिया है, यहां कैसी जलवायु पाई जाएगी, सम जलवायु पाई जाएगी। ठीक है, और जो स्थान, जो स्थान वहां से नीचे नहीं होंगे, मतलब कहने का मतलब है जो समुद्र से दूर होंगे वहां की जलवायु एज कंपेयर टू क्या पाई जाएगी, गर्म पाई जाएगी। क्या पाई जाएगी, एज कंपेयर टू गर्म पाई जाएगी। ठीक है, तो दो चीजें आपको इसमें याद रखनी, इसलिए मैंने दोनों पॉइंट लिखे हैं, समुद्र तल से ऊंचाई और दूसरा मैंने पॉइंट क्या लिखा, समुद्र से दूरी लिखा। ठीक है, तो ये चार मुख्य कारण हो गए। अच्छा, अब हम आगे बढ़ते हैं, अभी भी कारक बचे हुए हैं जो हमें इसमें स्टडी करने हैं। देखिए, अगले जब पॉइंट पे आते हैं, जो पॉइंट नंबर पांच मान सकते हैं, ठीक है ना, तो इसमें हम लिख सकते हैं तापांतर। तापांतर वैसे ये कोई अलग पॉइंट नहीं है, ये इन्हीं में इंक्लूड है, पर मैं बता दूं आपको, कल मैंने आपको एक रिलेशन बताया था और वो रिलेशन बताया था तापमान और वायु दाब में, टेम्परेचर और एटमॉस्फेरिक प्रेशर में जो रिलेशन होता है, यानी तापमान और वायुदाब में जो संबंध होता है वो रेसिप्रोकल होता है, यानी एक दूसरे का इनवर्स या उल्टा होता है। यानी अगर तापमान बढ़ेगा तो वायुदाब घटेगा, यदि तापमान घटेगा तो वायुदाब क्या करेगा, बढ़ेगा। अब मैं आपको यहां पर उदाहरण के साथ समझाऊंगा। मानो आप दो पॉइंट पे हो, एक आप हो गो, एक पॉइंट तो कौन सा हो गया, गोवा हो गया, ठीक है, और एक जगह हो गई यहां पे शिमला। शिमला कहां हो गया, हिमाचल प्रदेश में हो गया। शिमला कहां हो गया, हिमाचल प्रदेश में हो गया। आप इन दोनों स्थानों को देखकर तुरंत बता सकते हो कि टेम्परेचर कहां पर कम होगा। तो देखो यहां पर जो टेम्परेचर है शिमला में कम होगा, और गोवा में शिमला की तुलना में, मैं ओवरऑल ज्यादा नहीं बोल रहा हूं, मैं उसकी तुलना कर रहा हूं, तो शिमला की तुलना में गोवा में टेम्परेचर थोड़ा सा क्या होगा, ज्यादा होगा। जब गोवा में टेम्परेचर ज्यादा है तो गोवा में जब टेम्परेचर ज्यादा तो वायुदाब कम, तो गोवा में क्या बनेगा, निम्न वायुदाब। क्या बनेगा, निम्न वायुदाब बनेगा। और यहां टेम्परेचर कम है शिमला में, तो यहां कैसा वायुदाब बनेगा, उच्च वायुदाब बनेगा, ठीक है। अब हमेशा आपको ध्यान रखना, कल मैंने पवनें पढ़ाई थी, यानी ऐसी हवा या राशि बोल सकते हैं जो उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर चलती है, high pressure to low pressure चलती है। तो देखो हमेशा जो हवाएं जो पवनें हैं आपकी, वो कैसे डायरेक्शन या दिशा उसकी कैसी होगी, हमेशा उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ चलेगी। तो ये क्या था, ये दोनों जगह के टेम्परेचर में अंतर था ना, तभी तो वायुदाब उच्च से निम्न जनरेट हुए और इस तरफ चल रही है। अगर दोनों समान टेम्परेचर पर होते तो हवाएं नहीं चलती, और हवाएं नहीं चलती तो हमारी जलवायु को कुछ ज्यादा प्रभावित नहीं किया जाता। तो आपको एक फैक्ट याद रखना है, कौन सा फैक्ट याद रखना है आपको, तापांतर याद रखना है, ठीक है। चाहे तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब देखो जब हम आगे बढ़ेंगे तो और भी कई छोटे-छोटे कारण होते हैं। छोटे-छोटे कारण, जैसे एक कारण होता है आपका सबसे प्रभावित करने वाला इंपॉर्टेंट कारण होता है मॉनसून, कि भाई मॉनसून क्या आता है। तो आपने देखा होगा प्रतिवर्ष भारत में मॉनसून आता है, भले कमजोर रहे या स्ट्रांग रहे पर प्रतिवर्ष आता है। तो भारत की जलवायु को अगर प्रभावित करने वाले मुख्य कारण आपसे पूछे जाए तो तीन है। एक हो गया उत्तर दिशा में कौन सा पर्वत, हिमालय पर्वत। दूसरा हो गया दक्षिण भारत में हिंद महासागर या समुद्र कह सकते हैं। और तीसरा और सबसे मेन जो कारण है वो कौन सा होता है, मॉनसून होता है। और फिर फर्दर क्वेश्चन यहां पूछा जाता है कि मानसून को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं। तो जैसे एक हो गया इसमें तापांतर जो मैंने पहले भी बताया था।
दूसरा हो गया I T C Z, ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और ये I T C Z कई बार आपसे पूछा गया है, ठीक है। अच्छा, तीसरा अगर देखेंगे तो इसको प्रभावित करने वाला एक कारण के रूप में आपकी क्या आती है, जेट स्ट्रीम आती है, ठीक है। फिर मानसून को प्रभावित करने वाले कारक में आपका आता है अल नीनो। मानसून को प्रभावित करने वाले कारक में कौन सा आता है आपका, अल नीनो। और अल नीनो का ही एक उल्टा अपोजिट कॉन्सेप्ट होता है ला नीनो। तो ये सारे कारण हमारे मानसून को क्या करेंगे, प्रभावित करेंगे। तो मैं फिर बता रहा हूं, कंफ्यूज मत होना। भारत की जलवायु को प्रभावित करने वाले ये मुख्य कारक है, ठीक है। मुख्य कारक कौन से हैं भारत के, ये है। अब और भी कारण है, जैसे मैं सपोज यहां पर पॉइंट नंबर सेवन लिख दूं, थार का मरुस्थल। अब आप बोलोगे थार का मरुस्थल कैसे प्रभावित करता है, क्योंकि थार के मरुस्थल में बालू या बलुई मिट्टी का विस्तार है, गर्मी में तेजी से गर्म हो जाता है, गर्म होगा तो हाई प्रेशर बनाएगा, और इस कारण क्या होता है कि यहां पर भाई सॉरी गर्म हो जाएगा तो लो प्रेशर बनाएगा, और इस कारण क्या होता है कि ये मॉनसूनी हवाओं को अट्रैक्ट करेगा। अगर थार का मरुस्थल भारत में नहीं होता तो भारत में मानसून कभी भी इतना अच्छा नहीं आता। इसलिए हमारे जलवायु को प्रभावित करने वाला एक मुख्य कारण के रूप में और कौन सा है आपका, थार का मरुस्थल। तो कॉन्सेप्ट वाला प्रश्न है, कॉन्सेप्ट वाले प्रश्न में पूछे जाते हैं, आपको सिंपल सा थोड़ा नॉलेज होना चाहिए तो इसका आंसर आप आसानी से क्या कर सकते हैं, दे सकते हैं। तो एक तो देखो ये तो जलवायु को प्रभावित करने वाले कारक हो गए जिसमें मानसून भी शामिल है। और फिर आपसे दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है कि मानसून को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, तो तापांतर हो गया, I T C Z, ठीक है ना, इंटर ट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन हो गया, अंत उष्ण कटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र भी कहते हैं, जेट स्ट्रीम हो गई, अल नीनो हो गया और लानीनो हो गया। तो अल नीनो लानीनो भी आजकल आपसे बहुत ज्यादा क्या करा जा रहा है, पूछा जा रहा है, ठीक है। अच्छा, आपने देखा होगा जैसे मौसम वैज्ञानिक जो होते हैं, मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट होता है, इन्हीं को जज करते हैं, उसके आधार पे विभिन्न प्रकार के जो अलर्ट है जारी करते हैं। भारी बारिश का कौन सा अलर्ट होता है, ऑरेंज अलर्ट, ठीक है। तो मैं अब जो मेरे नेक्स्ट लेक्चर होंगे जो जलवायु पे होंगे, या मेनली अगर मैं बोलूं तो किस पे आधारित होंगे, मॉनसून पे आधारित होंगे। तो वो पूरा मॉनसून आपको डायग्राम और लाइव वीडियोस के माध्यम से दिखाने का प्रयास करेंगे। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।